आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई भी Samsung का फ़ोन और यहाँ पर अगर आप अपने फ़ोन में Navigation Gestures को यूज़ करते हैं, कुछ इस टाइप से अपने फ़ोन को फुल स्क्रीन यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर लेकिन ये जो Navigation Gestures हैं जब आप इन्हें यूज़ करते हैं तो कुछ इस टाइप से आपका फ़ोन वाइब्रेट होता है। तो यहाँ पर आप ये जो Vibration का साउंड है अपने Navigation Gestures से कैसे रिमूव कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आपको मिलेगा साउंड एंड Vibration. तो यहाँ पर आप साउंड एंड Vibration वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। फिर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको अपने फ़ोन की सारी साउंड सेटिंग्स मिल जाएगी और Vibration सेटिंग्स मिल जाएगी। नीचे आइए और नीचे आपको मिलेगा सिस्टम साउंड Vibration कंट्रोल, इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आइए, आपको साउंड का ऑप्शन मिलेगा पहला और नीचे मिलेगा Vibration का ऑप्शन। तो नीचे आइए और आपको मिलेगा Navigation Gestures, तो आपका ये ऑन होगा। इस पर क्लिक करके इसे बंद कर दीजिए और आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। जैसा कि अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमें इस टाइप से अब जो Vibration साउंड आता था वो यहाँ पर बंद हो चुका है। तो इस तरह से आप ये सेटिंग्स कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।